Hello and welcome dear friends. आज के इस सेशन में आपको पता चलेगा कि पॉडकास्ट किस तरीके से क्रिएट किए जाते हैं, क्या-क्या दिक्कतें आती हैं और क्या-क्या आसान तरीके हैं पॉडकास्ट क्रिएट करने के। हमारे साथ हैं एक ऐसे एक्सपर्ट जिन्होंने अपने लिए बहुत सारे पॉडकास्ट क्रिएट किए हैं। वो हैं एक तो बढ़िया प्रोफेशनल, पिछले दो दशक से ज़्यादा वो एक वर्ल्ड क्लास प्रोफेशनल हैं और स्टूडेंट्स की मदद करते हैं फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ में स्टडी परस्यू करने के लिए। तो चलिए उनका स्वागत करते हैं। उनका नाम है Kapeel Gupta जी और पॉडकास्ट में स्पेशलिस्ट हैं, वैसे वो स्टडी अब्रॉड कंसल्टेंट हैं। तो Kapil ji, most welcome to this powerful session.
Thank you, thank you Sunil ji. अ, ये बात सही है कि मैं करीब 25 साल से करियर कंसल्टेंसी में हूँ और करीब है ना?
वो मैंने अंदाजा मारा था।
बट you are एकदम बिल्कुल सही थे आप और करीब 10 साल से जो है मैं स्टडी अब्रॉड कंसल्टेंसी में हूँ। हाँ, पॉडकास्टिंग जो है that is relatively new even for me, ठीक है?
ऑसम सर,
और करीब 10 महीने से कर रहा हूँ। लेकिन हाँ, ये बात सही है कि उसको प्रोफेशनली कर रहा हूँ और बहुत एंजॉय कर रहा हूँ उसको करने में। And I am happy that I started this.
Right. तो मैंने देखा कि आपने एक बार जिक्र भी किया था किसी मीटिंग में कि आप पॉडकास्ट में लोगों की हेल्प कर सकते हैं। फिर मैंने जाके रिसर्च किया, आपके पॉडकास्ट की क्वालिटी चेक करी। देखिए, मैं बहुत टेक्निकल आदमी हूँ, अच्छा खासा टेक्निकल हूँ, बट मैं थोड़ा सा ना, मतलब एक होता है ना वो आमिर खान वाली प्रॉब्लम, परफेक्शनिस्ट नहीं हूँ, या फिर ऋतिक रोशन वाली बात, परफेक्शनिस्ट जो होता है।
हम्म। अच्छा।
बट मैंने जब आपके पॉडकास्ट देखे तो मैंने उसको काफ़ी डीपली ऑब्जर्व किया और पाया कि बहुत ही रिफाइंड है आपके पॉडकास्ट।
हम्म, हम्म।
एक जो एवरेज पॉडकास्ट होता है उससे ऊपर के लेवल के पॉडकास्ट हैं आपके, और बहुत कुछ हमारे जो कम्युनिटी मेंबर्स हैं, हमारे यूट्यूब के व्यूअर्स हैं, वो सीख सकते हैं।
Thank you.
और भी लोग गूगल पर, यूट्यूब पर सर्च करते हैं कि भाई पॉडकास्ट कैसे करें, तो उनको भी नॉलेज मिलेगी। सो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा आपसे कि आपने पॉडकास्ट बनाना शुरू क्यों किया?
ओके। आ, देखिए, जैसे कि मैंने अभी आपको कहा कि I am in this field for like 3 decades almost, right?
Okay.
कि पहले मैं एजुकेशन सेक्टर में रहा और स्टडी अब्रॉड पिछले 10 साल से मैं कर रहा हूँ। अब हम जैसे-जैसे नई टेक्नोलॉजी आती है, नए-नए तरीके आते हैं लोगों से जुड़ने के लिए, ठीक है?
जी।
स्टूडेंट्स सोशल मीडिया पे हैं, ठीक है?
जी।
और पॉडकास्ट एक ऐसा मीडियम है जिसमें हम दोनों तरीके से कर सकते हैं, ऑडियो पॉडकास्ट कर सकते हैं और वीडियो पॉडकास्ट। तो वीडियो पॉडकास्ट जैसे हम लोग देखते ही हैं कि हम यूट्यूब पे कर रहे होते हैं और मैं ऑडियो पॉडकास्ट ज़्यादा करता हूँ, ठीक है ना? और उसका एक बेनिफिट ये है कि जब आप ट्रैवल कर रहे हो तो भी आप सुन सकते हो, जस्ट लाइक कि आपने अपना स्टीरियो गाड़ी में चला लिया तो उस समय आप सुन सकते हैं।
तो मुझे हर वो तरीका पसंद है जिससे मैं अपने स्टूडेंट्स के साथ कनेक्ट कर सकूँ और मुझे पॉडकास्ट में भी ये लगा कि मैं कुछ एडिशनल वैल्यू दे सकता हूँ, ठीक है? लोगों में अवेयरनेस क्रिएट कर सकता हूँ। तो मेन मकसद मेरा, क्योंकि मेरे जैसे पॉडकास्ट का नाम भी मेरा यही है, the Kapil Gupta career pod show, तो उसमें करियर को लेके भी चीजें हैं, मैं लाइफ स्किल्स के ऊपर भी करता हूँ और जो स्टडी अब्रॉड तो मेरा एक्सपर्टीज है ही है। तो मुझे इन सब चीजों से मिलके करने पे लगता है कि मैं कुछ वैल्यू दे रहा हूँ, वो चीज मुझे खुशी देती है।
बहुत बढ़िया sir, thank you very much कि आपका इंटेंशन है हर तरीके से अपनी कम्युनिटी की हेल्प करने का। अब आपने कहा ऑडियो पॉडकास्ट भी होता है, वीडियो पॉडकास्ट भी होता है, तो मैं बहुत कंफ्यूज हूँ, पॉडकास्ट क्या होता है फिर?
हम्म।
मतलब पॉडकास्ट का रियल मीनिंग क्या है?
देखिए, अब अगर हम इस पे आए तो हम जैसे पहले रेडियो चलते थे, राइट?
जी जी।
अब, अब रेडियो में आप कोई चीज सुनते हैं तो वो तो जैसे ब्रॉडकास्ट हो रही है, जो प्रोग्राम जब आएगा तभी आप सुन सकते हैं।
जी।
सोशल मीडिया ने, यूट्यूब जैसे चैनल्स ने हमको ये फैसिलिटी दी कि भाई हम ऑन डिमांड देख सकते हैं, ठीक है?
जी जी।
और पॉडकास्ट एक ऐसा मीडियम हो गया कि maybe if I am a fresher, कोई रेडियो स्टेशन तो मुझे इनवाइट नहीं करेगा, ठीक है?
ओके। नहीं कर सकता है।
तो नहीं, मतलब ठीक है, बट लेकिन अगर मैं इंडिपेंडेंट होके अपनी मर्जी से कुछ करना चाहता हूँ, तो ये जो चैनल्स हैं, ये पॉडकास्टिंग के जो हमारे पास मीडियम्स आ गए हैं, तो this is a beautiful way to connect. और जैसा कि हम इसमें मैं स्पेसिफिकली कहता हूँ कि आप सुनने के बाद कमेंट करिए, कुछ फीडबैक दीजिए, क्योंकि it is a constant learning for us also, क्योंकि हमें उससे पता चलता है कि लोग क्या चाहते हैं, स्टूडेंट्स की क्या क्वेरीज हैं, तो उसी पे कोई इंफॉर्मेशन दी जाए तो that is a student is able to relate, ठीक है ना, कि भाई उसको जो चाहिए वो मिल रहा है, तो हमें भी अच्छा लगेगा कि हम प्रॉपर वैल्यू दे रहे हैं।
राइट। जी जी। अच्छा, एक, एक इम्पोर्टेंट सवाल मेरे दिमाग में आ रहा है।
हाँ।
जब आपने पॉडकास्ट शुरू किया था, तब आपको अंदाजा था कि आप इस इंटरव्यू सेशन में आ पाएंगे?
हाँ। Definitely not. और ये बात तो बिल्कुल सही है कि जैसे-जैसे आपसे मुलाकातें बढ़ रही हैं, I am becoming your fan. जो जिस बेबाकी से आप बात करते हैं और जिस सच्चाई से आप बात करते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है।
<laughs>
और इसीलिए शायद जब आप मेरे को कुछ कहते हैं तो मैं आपको मना नहीं कर पाता, क्योंकि मुझे लगता है आप कहीं ना कहीं किसी ना किसी की हेल्प कर रहे हैं।
Thank you sir, thank you very मच.
और जैसा कि मैंने हमेशा आपसे मुलाकातों में यही पाया कि आप हमेशा you come forward yourself कि भाई ठीक है, मैं हेल्प करने को तैयार हूँ, बोलो किसको चाहिए। So that is a very great quality जो बहुत कम लोगों में।
<laughs> Thank you sir, thank you very much. तो दूसरा सवाल सर मेरा अब यहाँ पर यह है कि जब मैंने आपका वेबसाइट के ऊपर पेज देखा पॉडकास्ट का, तो वो काफ़ी प्रोफेशनल है। तो वो आप अपनी वेबसाइट पे एम्बेड कर रहे हो पॉडकास्ट को, या फिर कोई सब डोमेन आपने यूज किया है कहीं पे?
नहीं, देखिए क्या है कि ओके, अब जैसे जो मैंने पॉडकास्टिंग प्लेटफ़ॉर्म जो मैं यूज़ करता हूँ, वो है बज़स्प्राउट, ठीक है?
ओके ओके
तो वहाँ पर मैं अपने पॉडकास्ट को जब अ, लोड करता हूँ बेसिकली, तो वो मेरे को एक पेज देते हैं, एक लिंक देते हैं जिसको मैं अपनी वेबसाइट पे एम्बेड कर सकता हूँ, सो that वहाँ पर भी उसको सुना जा सके डायरेक्टली।
जी। ओके okay ठीक है।
और the beauty of Buzzsprout is कि वो हमारे को फैसिलिटी देता है कि हम अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पे अपने पॉडकास्ट को प्रमोट कर सकें। तो जैसे मेरा पॉडकास्ट स्पॉटिफाई पर भी है, एप्पल पॉडकास्ट पे भी है, अमेज़न पे भी है, ओवरकास्ट पे भी है। तो जितने अवेलेबल या फेमस चैनल्स हैं, तो बेसिकली क्या है कि उससे रीच मिलती है। लोग किसी के अब किसी कोई एप्पल यूज़ करता है फ़ोन तो वो अपने एप्पल पे सुन सकता है।
जी।
कोई एंड्रॉयड वाले स्पॉटिफाई अ, सुनना चाहते हैं तो वो स्पॉटिफाई यूज़ कर लेते हैं।
हम्म,
एंड then जो डायरेक्टली हमारे साथ कनेक्टेड हैं, ठीक है ना?
जी।
वो डायरेक्टली वेबसाइट पे आके सुन लेते हैं क्योंकि वेबसाइट पे फिर उनको अ, फीडबैक देने का, कमेंट करने की भी फैसिलिटी रहती है, ठीक है ना?
जी।
क्योंकि बाकी जगह तो वो सिर्फ सब्सक्राइब कर पाएँगे या लाइक कर पाएँगे या स्टार रेटिंग दे पाएँगे। लेकिन वेबसाइट पे आएँगे तो वो बाकायदा लिख सकते हैं कि भई वो क्या चाहते हैं।
तो आपका डोमेन मैंने देखा है, उसमें लिखा हुआ है पॉडकास्ट डॉट आपकी वेबसाइट डॉट कॉम, तो वो सब डोमेन आपने बज बज स्प्राउट के प्लेटफॉर्म पे लगाया हुआ है।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
राइट। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, बज स्प्राउट मंथली कुछ लेता है आपसे?
हाँ जी, करीब $18 पर मंथ।
एटीन डॉलर्स, तो सीधा सीधा हम कह सकते हैं लगभग बारह सौ चौदह सौ रुपये महीने लेता है आपसे।
हाँ। हाँ, 1500 ₹1500 के आसपास।
आ, तो ये वर्थ है, मतलब इतना पैसा फायदेमंद है ये?
बिल्कुल। आप देख देखिए, अब अभी तो ये एक बेसिक इन्वेस्टमेंट है, ठीक है ना? अब आप ये देखो कि मैं अगर हर चैनल को, हर प्लेटफ़ॉर्म को खुद जो है करता अप्रोच, तो मेरे लिए बड़ा दिक्कत रहता, ठीक है?
ओके ओके जी जी।
वो सब कुछ रेडीमेड है plus the beauty of it is कि जैसे मैंने कहा कि 10 महीने पहले जब मैंने यूज़ शुरू किया था, मुझे भी तो नहीं पता था चीज़ें कैसे होती हैं, ठीक है ना?
जी जी।
तो वहाँ पे हमें अ, कौन-सा इक्विपमेंट यूज़ करना चाहिए। अब जैसे आप ये मैं माइक यूज़ कर रहा हूँ ऑडियो टेक्निका का, ठीक है?
जी जी जी।
तो इसका सजेशन मुझे बज़स्प्राउट ने दिया कि आप इसको यूज़ करिए और लोगों को पसंद आया, ठीक है?
ओके। ग्रेट।
तो और मुझे कोई मन में कोई समस्या आती है और मैं कुछ क्लैरिफ़िकेशन चाहता हूँ, तो आई will say Buzzsprout की जो अ, वो है customer care that is support बहुत अच्छी है।
जी। Support.
वो विदिन 24 आवर्स आपको रिप्लाई दे देते हैं और फिर वहाँ पे अ, आपको प्रमोशन करने के वीडियोज़ वगैरह या how to do podcast और बहुत सारी तरह के पॉडकास्ट होते हैं।
Awesome.
जैसे कुछ कुछ लोग इंटरव्यू, जैसे मैं यूजुअली सोलो पॉडकास्ट करता हूँ, ठीक है ना?
ओके।
लेकिन कुछ लोग इंटरव्यू बेस्ड करते हैं, ठीक है?
राइट।
तो वो हर तरह के पॉडकास्ट को के बारे में लोगों को नॉलेज देते हैं।
जी।
तो आप जिसको जो पसंद है वो उस हिसाब से आगे कर सकता है।
बहुत बढ़िया सर। अब मैं जानना चाहूँगा, हमारे जो क्वेश्चन हैं थोड़े एडवांस लेवल पर चले गए, वापस आते हैं बिल्कुल शुरुआत में। जब आप एक पॉडकास्ट बनाते हैं तो स्टेप बाय स्टेप सारे प्रोसेस बताइए कि शुरुआत कहाँ से होती है, पॉडकास्ट का पहला स्टेप क्या है, दूसरा क्या है, तीसरा क्या है, पूरा एक बार बताइए जिससे कि हमारे व्यूअर्स को इस इंटरव्यू का पूरा पूरा लाभ मिल पाए।
हम्म।
कपिल जी कैसे करते हैं, बज स्प्राउट नहीं, कपिल जी कैसे करते हैं अपना पॉडकास्ट, मास्टर पॉडकास्ट, सब कुछ रिवील कर डालिए इस शो में।
बिल्कुल। <laughs> देखिए, जैसे मैंने जब पॉडकास्टिंग शुरू की थी, राइट? तो सबसे पहले तो इक्विपमेंट चाहिए और इक्विपमेंट में जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो माइक, राइट?
ओके, माइक आप यूज करते हैं ऑडियो टेक्निया, मैंने नोट कर लिया।
सब अच्छा माइक। हाँ, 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 बिल्कुल, ठीक है। और मैं आपको लिंक भी दे दूँगा, आप इस वीडियो के नीचे डाल सकते हैं कि कौन-सा equipment मैं यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है ना?
Right right
अब हमने इसको रिकॉर्ड कर लिया, अब रिक-, अ, इनफैक्ट रिकॉर्डिंग से भी पहले जब मैं ये कहता हूँ कि मैंने कोई टॉपिक सोचा, ठीक है, तो I always try कि मेरा जो पॉडकास्ट है वो अप्रोक्सीमेटली 10 मिनट्स का रहे।
okay okay
मतलब मेरी कोशिश अभी बहुत लेंदी पॉडकास्ट की नहीं है, लेकिन बनाने वाले बहुत अच्छे-अच्छे और बहुत एक-एक घंटे के पॉडकास्ट भी बनाते हैं।
okay okay
But my podcast are generally 10 to 15 minutes, क्योंकि इसमें एंटरटेनमेंट की बजाय वैल्यू लेवल ज़्यादा है, राइट?
right okay okay
तो कई बार बड़ा इंफॉर्मेटिव हो जाता है, तो लोगों के फोकस को देखते हुए मैं 15 मिनट के आसपास का रखता हूँ, फिर ठीक है कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा चलो 20 मिनट्स हो जाए, that's way. Once the script is ready तो I know what points are there.
right right
अब ये सबके ऊपर है, अगर मैं कंफर्टेबल हूँ बात करने में पॉइंट्स को देख के तो मैं उसको अपने हिसाब से कह सकता हूँ, ठीक है। और दूसरा ये है कि अगर कोई कहता है कि नहीं जी मेरे को बिना, अ, देखे नहीं बोल पाता, तो फिर मैं उसको सजेस्ट करूँगा वो स्क्रिप्ट लिख ले, राइट?
okay
और फिर उसके हिसाब से वो उसको प्रैक्टिस करे कि किस तरीके से बोलना है, ठीक है।
okay.
फिर जैसे हम बीच में उसका मैं अगर आपने कभी गौर किया हो, जैसे आप कह रहे हैं मेरा पॉडकास्ट सुना, तो फर्स्ट मैं इंट्रोडक्शन देता हूँ कि पॉडकास्ट किस बारे में है। उसके बाद मैं, क्योंकि मैं वैल्यू दे रहा हूँ तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स ऐसा हो सकता है कि लोगों को कुछ पॉइंट्स लिखने पड़ जाएं, ठीक है। तो I give them a choice कि भाई आप, मैं रुकता हूँ कुछ सेकंड्स के लिए, 30 सेकंड्स के लिए, और इतने में आप पेन एंड पेपर ले आइए, ठीक है। तो उसमें म्यूजिक हम डाल लेते हैं, म्यूजिक एलिमेंट, तो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग हो जाता है। और फिर हम मेन पॉडकास्ट शुरू करते हैं। तो मेन चीज आ गई, अब मैंने इसको रिकॉर्ड कर लिया। रिकॉर्ड करने के बाद कई बार रिकॉर्ड करने के लिए मैं जैसे विंडोज़ यूज़र हूँ, तो मैं ऑडेसिटी प्लेटफ़ॉर्म software का यूज़ करता हूँ, ठीक है?
रिकॉर्ड कैसे करते हैं? Okay.
वो पूरी तरह से फ्री है और it is very easy to use.
Okay.
लेकिन अगर कोई एप्पल यूज़र है या मैक यूज़र है, तो उस उनके लिए एक software आता है गराज बैंड, जो एप्पल यूज़र्स के लिए है, वो भी बहुत आसान है इस्तेमाल करना।
Okay.
और इन दोनों सॉफ्टवेयर्स को अगर आपको मास्टर करना है तो यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोज़ अवेलेबल हैं और ईज़ी टू यूज़, ठीक है? तो आप वो भी फ्री है।
GarageBand paid है, फ्री है? Okay, that is also free.
हाँ, हाँ, व हाँ, बट हाँ।
Very good. Audacity and GarageBand दोनों फ्री है।
दोनों फ्री हैं, ठीक है ना? तो मैं ऑडेसिटी यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मैं विंडोज़ मशीन पे होता हूँ और मुझे आज तक कोई समस्या नहीं आई उसके साथ, वेरी ईज़ी टू यूज़, ठीक है ना? अ, अब इसके बाद इसमें जब अगर आप मान लीजिए कहीं से गलती हो गई तो it's like an audit recording plus auditing.
Awesome, awesome.
ये ऑडियो को एडिट भी करके देगा आपको, ठीक है ना?
Okay.
तो it's not just the recording part, ठीक?
Okay.
तो जब ये सब चीज़ें तैयार हो गई तो फिर हम जो है उसको वेव फाइल में कन्वर्ट कर लेते हैं और वेव फाइल में कन्वर्ट करने के बाद हम उसको बज़स्प्राउट पे प्लेटफॉर्म पे अपलोड कर देते हैं। That's it, हो गया पॉडकास्ट तैयार।
कंप्लीट podcast, राइट.
हाँ, हाँ जी।
तो कितना टाइम लगता है जब से शुरू की planning और अपलोडिंग कर दी, पूरा प्रोसेस करने में?
सर देखो, That depends, ठीक है ना, कि कब कैसा कंटेंट है, कितना है, किस तरह से आप बोल रहे हैं।
हम्म।
अब मैंने जब इनिशियली मैं काफ़ी सालों से सोचता था कि मुझे पॉडकास्टिंग करनी है, मैं करना चाहता हूँ, ठीक है। बट एक बार एक सेशन में आ, मैं आपको बताऊँ, सिद्धार्थ ने हमें ऑनलाइन हमारे सामने रिकॉर्ड करके अपलोड करके दिखाया within half an hour, right. तो I was actually amazed कि यार this is so simple और मैं इसको शुरू ही नहीं कर रहा था। तो मैं जो भी लोग पॉडकास्ट शुरू करना चाहते हैं, मैं उनको यही कहूंगा, don't overthink, just do it. और जैसे फिर सीधी सी बात है, आप जब कोई चीज रोज करने लगते हैं, और पॉडकास्टिंग में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है कंसिस्टेंसी। आप एक डे फिक्स कर लीजिए, आप हफ्ते में एक पॉडकास्ट करना चाहते हैं या दो करना चाहते हैं, तो उन्हीं डेज पे जरूर आना चाहिए आपका पॉडकास्ट, क्योंकि आपके लिसनर्स जो होंगे या जो आपको पसंद करने लगे हैं वो वेट करते हैं। और let's assume कि अगर आपने उस दिन पॉडकास्ट नहीं डाला, आप इनकंसिस्टेंट हैं, तो they will also lose interest, ठीक है ना। तो कंसिस्टेंसी is the key.
तो मैंने जैसे मैंने अपना सोचा हुआ है कि मैं हफ्ते में 2 पॉडकास्ट करता हूँ। इनिशियली और ये चीज़ मैंने अपने एक्सपीरियंस से पाया कि शुरुआत में मैं कंसिस्टेंट नहीं था, तो पॉडकास्ट की ग्रोथ उतनी अच्छी नहीं हो रही थी। But when I realize this और जब से मैंने कंसिस्टेंसी शो की है, my podcast is doing really well.
ji.
और लोग मेरे को कनेक्ट कर रहे हैं, अलग-अलग प्लेटफ़ॉर्म्स पे कनेक्ट कर रहे हैं और I make it a point कि भई मैं लोगों को कहता हूँ कि आप कनेक्ट करिए, चाहे मेरे इंस्टाग्राम चैनल के थ्रू करिए, मतलब जो भी मीडियम पे अगर आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, आप जुड़िए और अपनी बात कहिए।
Right right
क्योंकि मैं तो दे ही वैल्यू रहा हूँ, मैं आपके करियर क्लैरिफ़िकेशन दे रहा हूँ, तो अगर आपके मन में कोई डाउट है तो reach out to me, I will be happy to help you out.
right right
तो उससे क्या होता है कि एक अच्छा कनेक्शन बनता है, हम भी सीखते हैं।
right
इट्स नॉट लाइक कि वी आर एक्सपर्ट्स. जैसे-जैसे हम लोगों से जुड़ते हैं, लोगों की बातें सुनते हैं और देखिए जब कमेंट्स आते हैं तो दोनों तरीके के आ सकते हैं, पॉजिटिव भी, नेगेटिव भी। But a negative comment is also like a feedback क्योंकि हमारा कुछ किया हुआ सामने वाले को पसंद नहीं आया। तो that is also a learning कि आपको क्या इम्प्रूव करना है।
right right
तो बस।
हाँ, इसका भी स्कोप है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे दिमाग में जो आ रहा है वो ये है, आप म्यूजिक कहाँ से लेते हैं? आप बोला आपने पहले आप इंट्रोडक्शन कराते हैं अपना, पहले बताते हैं पॉडकास्ट किसके बारे में है, तो उसके बीच में जो वो म्यूजिक लगाते हैं वो कहाँ से लेते हैं आप?
हाँ। वो मैंने जो है एक वेबसाइट है Envato Elements, E N V A T O, Envato, वहाँ से मैंने म्यूज़िक परचेज़ क्योंकि देखिए इसमें कॉपीराइट इश्यू आ जाएगा अगर मैं कुछ भी म्यूज़िक डालूँगा, ठीक है?
Okay. ओके।
तो इसीलिए you should purchase those tunes जिससे कि आपको कभी भी कॉपीराइट की समस्या ना आए।
आपने परचेज किया और आपने मुझे वो गिफ्ट कर दी और मैंने यूज किया तो वो आएगी समस्या?
भई अगर मैं आपको खुद गिफ्ट कर रहा हूँ, तो लेकिन फिर आपको कहीं न कहीं कभी कोई आप पे ऑब्जेक्शन करेगा, तो आपको ये बताना पड़ेगा ना कि भई आपने किससे लिया है।
हम्म। जी।
ठीक है? और फिर क्या होता है कि सबका जैसे मुझे अ, जब आप म्यूज़िक सुनते हैं, कोई चीज़ आपको अच्छी लगती है, अब जैसे कोई अब जैसे जेम्स बॉन्ड की ट्यून है, अगर मैं वो ट्यून अपने इसमें लगाता हूँ तो शायद वो अच्छी नहीं लगती, राइट? तो हर एक का पॉडकास्ट एक अलग फ्लेवर का होता है, तो ट्यून भी वैसी होनी चाहिए।
जी। हाँ।
राइट? और दीज़ और यूजुअली क्या होता है कि ये ट्यून्स बड़ी बहुत एक्सपेंसिव नहीं होती। दे आर और फिर जब ठीक है, तो it's a very economical option like depend करता है, ऐसे ₹500 में, ₹1000 में ऐसे ट्यून्स आ जाती हैं और आप लाइफ टाइम उन्हें यूज़ कर सकते हो, ठीक है?
Right. Right right right
तो और वहाँ पे एनवाटो पे भी आप पहले सुनिए, आपको जैसी पसंद आ रही है, जब आपने अच्छी तरह से सुन ली, आपको अच्छी लगी, then buy it.
right right awesome. तो इन्वर्टो एलिमेंट से आप म्यूजिक लेते हैं। अब अगला जो मेरा सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है, ये सब तो टेक्निकल चीज़ें हैं, तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि जब आप बैठते हैं माइक पर रिकॉर्ड करने, तो उस समय क्या प्रिपरेशंस आपकी होती हैं?
हाँ जी।
क्योंकि पॉडकास्ट में सबसे इंपॉर्टेंट है आपकी आवाज़। आपकी आवाज़ ही आपके ऑडियंस को बांधने वाली है, उनका रिटेंशन करने वाली है। तो उसके लिए आपने क्या-क्या किया, अपने आप को कैसे तैयार किया?
देखिए, मैं ऑनलाइन स्पेस में बहुत सालों से हूँ, ठीक है ना? तो और online plus being a teacher myself बातें करने की तो आदत हमेशा से रही, ठीक है? हाँ, ये बात ज़रूर हो सकता है कि जब आप किसी नए मीडियम पे जुड़ते हैं तो थोड़ी-सी एंग्ज़ायटी आ जाती है, ठीक है? तो अगर आप अच्छा बोलते भी होंगे तो शायद नहीं बोल पाते। बट that उससे डरने की ज़रूरत नहीं है। शुरुआत में ऐसा होगा, जैसे-जैसे आप आगे बढ़ते जाएँगे, वैसे-वैसे अ, ये चीज़ खत्म हो जाएगी। आप जितना ज़्यादा कंफर्टेबल हो जाएँगे और उसका एक तरीका ये भी है कि यूजुअली कोई कहेगा कि ये भी मन में सवाल आता है कि हम कौन-सी लैंग्वेज में पॉडकास्ट करें, राइट?
राइट
ठीक है? तो मैं ये कहूँगा कि उस लैंग्वेज में पॉडकास्ट करना चाहिए जिसमें आप खुद कंफर्टेबल हैं।
राइट राइट
ठीक है? अ, क्योंकि अब जैसे मैं ऑडियो पॉडकास्ट जो करता हूँ वो मैं इंग्लिश में करता हूँ। बट आज आपके इस चैनल, इस इंटरव्यू के थ्रू मैं लोगों के साथ ये बात शेयर करना चाहता हूँ, क्योंकि मेरे पास कुछ ऐसे सजेशंस भी आए कि आप हिंदी में भी करिए या आम बोलचाल के उसमें करिए।
राइट
तो क्योंकि अब यहाँ पे क्या है, दोनों तरह के ऑडियंस हैं, क्योंकि मैं study abroad में भी हूँ तो कुछ लोग यही पसंद करते हैं कि मैं इंग्लिश में ही करूँ, but then there are other people जो उस नॉलेज को लेना चाहते हैं।
right right
तो मैंने एक अब इसका एक प्लान बनाया है कि जो मैं ऑडियो पॉडकास्ट करूँगा वो तो मैं इंग्लिश में कंटिन्यू करूँगा, लेकिन जो मैं यूट्यूब पॉडकास्ट करूँगा वो हिंदी में करूँगा या इंग्लिश जिसे कह सकते हैं। सो सो that और दोनों में मैं लोगों को बता दूँगा, तो जिसको जो सुनना है टॉपिक सेम रहेगा, बट हाँ मीडियम या जो मोड है वो बदल गया, लैंग्वेज चेंज हो गई, तो जिसको जैसा सुनना है वो सुन सकता है।
right right राइट बट जब आप ऑडियो रिकॉर्ड करना शुरू करते हैं तो उस समय क्या-क्या चीजें हैं जो ध्यान में रखनी चाहिए, जैसे कि पोस्चर है या आवाज बहुत अच्छी आए, बोल्ड आवाज आए, मतलब उस समय क्या-क्या टिप्स और ट्रिक्स हैं जो ध्यान में रखनी चाहिए पूरा ऑडियो रिकॉर्ड करते समय?
हाँ। देखिए ओके, उस ओके ग्रेट। देखिए यूजुअली क्या होता है कि जैसे हम आप मेरा माइक की पोजीशन देखेंगे तो मैंने ये पास में रखा हुआ है, ठीक है?
राइट जी जी।
और जो जैसे आपने भी हेडफोन्स ईयरफोन्स लगा रखे हैं और जो है ना, तो ये ब- ये एक्चुअली बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो अगर हम इस चीज को नहीं लगाते हैं, अपने हेडफोन्स नहीं लगा रहे, तो आपको अपनी आवाज के मॉड्यूलेशन पता नहीं चलते।
हाँ। ओके। जी। जी। राइट।
तो ये चीज लगातार सुनने से और आप अगर हम आपस में बात कर रहे हैं तो हमें ये चीज पता चल रही है कि हमारी वॉइस मॉड्यूलेशन कैसी चल रही है, या हम कहीं बीच में दूर तो नहीं हो गए, ठीक है?
राइट। राइट।
तो ये छोटी-छोटी ट्रिक्स हैं, प्लस आप अपने पास पानी का गिलास ज़रूर रखिए कि अगर बीच में ड्राइनेस अगर आ रही है आवाज़ गले में तो हैव it, इसमें कुछ गलत नहीं है, ठीक है।
राइट राइट राइट
और क्योंकि जितना कंफर्टेबल होके आप पॉडकास्ट करेंगे, जितना नेचुरल होके करेंगे, आपकी आवाज़ ऑटोमेटिकली सही हो जाएगी। और जितना आपको ये कॉन्फिडेंस आएगा कि मैं पॉडकास्ट में जो कह रहा हूँ that is adding value to the people, confidence अपने आप आ जाता है, आवाज़ अपने आप सही हो जाती है।
अच्छा, इस चीज का फर्क पड़ता है, जैसे मैं कमर लगा के बैठा हूँ अभी, या फिर मैं कुछ लोगों को मैंने ऐसे देखा है, ऐसे पॉडकास्ट के अंदर ऐसे बात करते हैं, hello friend this is Sunil Chaudhary, तो बिल्कुल ऐसे सीधे खड़े हो जाते हैं, और ऐसे कुछ लोग बोलते हैं, तो what is the difference, which one is better?
नहीं, ये आपका अपना अपना कंफर्ट आयल से।
ओके
हाँ, मैं जैसे मेरे को यूजुअली बैठ के नॉर्मली बैक को पूरा बैक रेस्ट के साथ लगा के बैठने की आदत है, ठीक है?
okay
तो अगर मेरे को ये लगेगा कि माइक दूर है तो मैं माइक को अपने पास ले आऊँगा बजाय खुद माइक के पास जाने के। <laughs> Because माई देखिए my sitting posture should be comfortable.
सही बात है, सही बात है।
अगर मुझे 20 मिनट या आधा घंटा बैठ के कुछ बोलना है तो my posture must be comfortable, ठीक है ना?
राइट राइट हाँ हाँ, अगर लंबा पॉडकास्ट करना है तो फिर कंफर्टेबल होना बहुत जरूरी है।
हाँ, या मतलब जो भी है कि आप कुछ भी काम करें, अगर आप कंफर्ट रहें में रहेंगे, तरीके से बात कर पाएँगे, तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है।
राइट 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 तो बहुत बढ़िया।
हम्म।
तो और कोई टिप्स आपकी तरफ से हो, क्योंकि पॉडकास्ट के बारे में हमने सब कुछ नोट कर लिया है, मैंने नोट्स बना लिए हैं और मैं सारे नोट्स दोस्तों आप लोगों के साथ डिस्क्रिप्शन में शेयर करने वाला हूँ। और जो लोग स्टडी अब्रॉड करना चाहते हैं, कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं कपिल जी के साथ, वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में रखने वाला हूँ। Don't forget, Kapil ji एक Study Abroad Consultant हैं और आपकी बहुत ही बढ़िया जेन्युइन तरीके से हेल्प कर सकते हैं। But in the end of the session I would like to ask some pro tips for the people who want to start podcast. Special tips आपकी तरफ से।
सर मैं कुछ बेसिक बातें कहूँगा, क्योंकि हम पॉडकास्ट, जैसे मैंने कहा, हम शुरू करना चाहते हैं, हम बड़े एक्साइटेड होते हैं, ठीक है? जब हम कोई नई चीज़ करते हैं तो शुरुआत में दिक्कत आती है, that is very natural, ठीक है ना? क्योंकि जैसे जैसे हमें एक्सपीरियंस होता है हम बेटर होते जाते हैं, तो वो चीज़ें ईज आउट हो जाती हैं।
राइट।
तो उसमें हम अक्सर कंसिस्टेंसी लूज कर जाते हैं।
ओके।
अगर आपको अपने पॉडकास्ट को फेमस करना है तो consistency is the first thing, क्योंकि आप अपने लिसनर्स के लिए कर रहे हैं, अगर वो वेट करते हैं और आपका पॉडकास्ट नहीं आया that is a gross injustice to them. ठीक है ना? तो कंसिस्टेंसी रखिए, बी योरसेल्फ।
सही बात है। <clears throat> ओके।
जैसे मैंने कहा ना कि अब अगर मान लीजिए आप हिंदी में कंफर्टेबल हैं और आप इंग्लिश में बोल रहे हैं, या आप तमिल में कंफर्टेबल हैं किसी रीजनल लैंग्वेज में, लेकिन आप किसी और तो आप अपना ओरिजिनलिटी लूज कर जाएँगे।
Right.
ठीक है? तो बी योरसेल्फ उस लैंग्वेज में बनाइए जिसमें आप कंफर्टेबल हैं, you will definitely get listeners.
Right.
ठीक है ना? ये चीज है। Equipment एवरीथिंग कम्स सेकेंडरी, वो बाद में आता है। पहले तो आपका कंटेंट है। और तीसरी बात ये कि आप अपने पॉडकास्ट के बाहर लोगों के साथ अवेलेबल रहिए।
ओके.
जिस कहने का मतलब यही है कि भाई पॉडकास्ट से तो मैं इंटरेक्शन कर रहा हूँ, but that is like a one way interaction, ठीक है?
Okay.
लेकिन जैसे मैंने लोगों, मैं हर पॉडकास्ट में कहता हूँ कि मेरे करियर हब ग्रुप को ज्वाइन करिए या मेरे को मेरे इंस्टाग्राम चैनल पे डीएम कर दीजिए, जिससे कि लोग अपने मन की बात आपको कह सकें, बता सकें, या वो ये बता सकें कि वो क्या सुनना चाहते हैं या क्या जानना चाहते हैं। क्योंकि हम तो वैल्यू दे रहे हैं ना, तो जो लोगों को सुनना है, भाई अब किसी की कोई करियर इश्यूज हैं, राइट? तो और मैं तो आई एम एक्चुअली प्लानिंग कि जब धीरे-धीरे जो मेरे लिसनर्स हैं, अगर they want to come and join me in the podcast, I will definitely invite them and make a podcast with them also.
Do invite me sir someday.
Sure sir, you will be one of the first ones.
Thank you very much.
<laughs> तो ये, ये तीन बात, हाँ जी।
तो ये हो गई गाइस प्रो टिप्स हमारी। देखिए कंसिस्टेंसी हर एक फील्ड में लागू होती है। फेसबुक पेज ग्रो करना हो तो कंसिस्टेंसी चाहिए, यूट्यूब ग्रो करना हो तो कंसिस्टेंसी, तो पॉडकास्ट करना हो तो इनफैक्ट आपकी दुकान है, दुकान को ग्रो करना है तो भैया रोज टाइम से खोल दो, तो कंसिस्टेंसी तो हर एक फील्ड में मैटर करती है।
बिल्कुल।
दूसरी चीज है बी योरसेल्फ, बी अपनी लैंग्वेज यूज कीजिए, अपनी स्टाइल मेंटेन कीजिए। मैंने कितने लोगों को कॉपी करने की कोशिश की है, मजा नहीं आता है।
बिल्कुल।
मैं अभी अपनी स्टाइल में रहता हूँ, जिसको आपने अप्रिशिएट भी किया। और फिर तीसरी चीज बताई कपिल जी ने, content is the king. Content बनाइए इस ऐसा जो सामने वाले को हेल्प करे, सिर्फ आपको कंफर्टेबल लगे ऐसा नहीं, आपके यूजर ऑडियंस को हेल्प करे। और तीसरा है कि आपने पॉडकास्ट बनाया है, लोगों को एनकरेज किए, उनको कमेंट करने के लिए, प्लस उनको अपने ग्रुप में इनवाइट कीजिए, इंटीग्रेट कीजिए दूसरे प्लेटफॉर्म्स के साथ। Very very precious advice Kapil ji, और I am sure कि सारे ऑडियंस को बहुत ज़्यादा इससे फायदा होने वाला है। I am really thankful for your presence here, for coming for this interview, and
Thank you. It's, it's an honor to be, you know, with you all the time. It's an honor.
thank you very much sir, thank you very much. नमस्कार।
नमस्कार।